नमस्कार, जोहार। झारखंड का एकमात्र सरकारी न्यूज चैनल cleannews में आपका स्वागत है। समस्या किसान से जुड़ा हो या हो पारा शिक्षकों का मुद्दा, हर खबर पर होगी हमारी पैनी नजर। सभी खबर सिलेक्टेड और काम की है, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। साथ ही आप न्यूज को किस गांव या शहर से देख रहे हैं, हमें कमेंट में जरूर बताइए। आज का लाइक एम एक सौ रखते हैं, उम्मीद है कि आप इसे पूरा करेंगे। और रोजाना पंचायत चुनाव का अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए जानते हैं आज का मुख्य समाचार। बाबूलाल मरंडी बोले, जे बी एम को मिस्र के पिरामिड की तरह जिंदा रखे हुए हैं स्पीकर। झारखंड विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष का पद लटकाकर रखने वाले मामले में बी जे पी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरंडी ने विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो पर तंज कसा। इसे लेकर उन्होंने शुक्रवार को कहा कि झारखंड विकास मोर्चा को अध्यक्ष महतो ने मिस्र की पिरामिड की तरह जिंदा रखा हुआ है। इधर इरफान अंसारी ने सुझाव देते हुए कहा कि बाबूलाल मरंडी को भाजपा को छोड़कर तीसरा मोर्चा बना लेना चाहिए। झारखंड हाई कोर्ट का सख्त टिप्पणी, केवल कागजों में है सरकार की योजनाएं, आदिम युग से जी रहे लोग, इसलिए बढ़ता है नक्सलवाद। राज्य में भूख से कथित मौत के मामले की सुनवाई के दौरान झारखंड हाई कोर्ट ने गुरुवार को बड़ी टिप्पणी की है। कोर्ट ने कहा कि राज्य के सुदूरवर्ती इलाके में आज भी लोग आदिम युग में जी रहे हैं। राशन देने के लिए उन्हें आठ किलोग्राम किलोमीटर दूर जाना पड़ रहा है। इन लोगों को स्वास्थ्य की सुविधा भी उपलब्ध नहीं है, पीने का शुद्ध पानी भी मैस पर नहीं है। सरकार की योजना कागज पर ही सीमित है। जंगलों में रहने वाले लोग इन जंगलों को जमीन से ही सरकार खनिज निकाल रही है और ये लोग आज भी पत्ते और वन के अंदर कंद मूल खाकर जीवन यापन कर रहे हैं। जन वितरण प्रणाली से हो रही है गड़बड़ी तो यहाँ सूचना दी है। राज्य खाद्य सुरक्षा योजना एवं प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना अंतर्गत रांची जिला में राशन कार्डधारियों को उन वितरण प्रणाली के माध्यम से खाद्यान्न उपलब्ध कराया जा रहा है। खाद्य आपूर्ति विभाग ने लोगों से अपील की है कि इसकी जन वितरण प्रणाली दुकानों में खाद्यान्न उठाव में किसी तरह की गड़बड़ी या धोखाधड़ी हो रही है तो उसकी सूचना भी दी जा सकती है। कोई भी व्यक्ति लिखित शिकायत जिला आपूर्ति कार्यालय में कर सकता है। जांच के बाद शिकायत सही पाए जाने पर संबंधित डीलर या अन्य पर उचित कार्रवाई की जाएगी। झारखंड में ठेकेदार के काम में पंद्रह सौ लोगों ने दिखाई रुचि। झारखंड में ग्रामीण सड़क पुल निर्माण के काम के लिए लगभग पंद्रह सौ ठेकेदार ने काम करने की रुचि दिखाई है। ग्रामीण कार्य विभाग द्वारा ठेकेदार के लिए इच्छुक उम्मीदवारों के निलंबन के लिए आमंत्रण निबंधन प्रक्रिया इतने आवेदन मिले हैं। विभाग ने बीस से छब्बीस अगस्त तक नए ठेकेदारों से आवेदन मांगे थे। विभाग के अधिकारियों ने बताया कि ऑनलाइन मिले आवेदनों के अब जांच की जा रही है।
झारखंड में योजनाएं सिर्फ कागजों पर चल रही है। भूख से मौत के मामले में हाई कोर्ट की सोरेन सरकार को लगाया फटकार। झारखंड हाई कोर्ट ने भूखमरी से मौत के मामले में सुनवाई करते हुए राज्य की हेमंत सोरेन सरकार को बड़ी फटकार लगाई। कोर्ट ने सख्त लहजे में कहा कि राज्य के सुदूरवर्ती इलाकों में कभी भी लोग आदिम युग जी रहे हैं। इतना ही नहीं, कोर्ट ने कहा कि उन इलाकों में अभी भी लोगों के लिए स्वास्थ्य सुविधाएं नहीं है। सरकारी योजना सिर्फ कागजों पर चल रही है। चालीस साल से नहीं हुई थी शिक्षकों की सेवा संपुष्टि, अब सामूहिक रूप से होगा यह कार्य। झारखंड के शिक्षा विभाग में शिक्षकों को सेवा संतुष्टि कभी सामूहिक रूप से नहीं हो रही थी। इसे राज्य सरकार ने गंभीरता से लेते हुए पर्याप्त शिक्षकों की सेवा संपुष्टि कराने का निर्णय लिया है। यह कार्य सभी जिलों में हो रहा है। तीस चालीस सालों से अधिक की सेवा संतुष्टि का कार्य ही नहीं हो रहा था। जब जरूरत होती थी या फिर सेवानिवृत्त से पहले शिक्षकों की सेवा संपुष्टि का कार्य होता था। निजी स्कूलों में फीस बढ़ोतरी पर नकेल कसने को जिला प्रशासन तैयार, प्रबंधों में पत्र भेजे आयुक्त ने चेताया। यदि आपके बच्चे किसी निजी स्कूल में पढ़ रहे हैं और प्रबंधन द्वारा लगातार आप पर बढ़े हुए ट्यूशन फीस जमा करते हैं तो दबाव बना रहे हैं, साथ ही जमा नहीं करने पर आपके बच्चों का नाम काटने की चेतावनी दे रहे हैं या फिर नाम काट रहे हैं तो आपके लिए ये खबर को खबर हो सकती है। झारखंड विधानसभा मानसून सत्र पहले दिन शोक संदेश के दौरान भी शांत नहीं बैठा विपक्ष, जाने जे एम एम कांग्रेस ने क्या किया। झारखंड विधानसभा का मानसून सत्र का आगाज हंगामेदार रहा। सत्र के पहले दिन सदन में शोक प्रस्ताव के दौरान शोर शराबा होता रहा। ये पहला मौका है जब शोक व्यक्त करने के लिए दौरान विपक्ष की ओर से टोका टाकी और हंगामा किया गया, जो इस हमले के बीच सदन के अंदर बी जे पी की एकता की भी पोल खुल गई। झारखंड में भी कांग्रेस की अंदरूनी कलह सड़क पर आई, राजेश ठाकुर को अध्यक्ष बनाए जाने पर आर पी सिंह ने खिलाफ प्रदर्शन। देश के चंद राज्यों में ही कांग्रेस पार्टी सत्ता में है, लेकिन सत्ता में रहने के बावजूद पार्टी नेताओं के बीच गुटबाजी चरम पर है। राजस्थान के छत्तीसगढ़ की तरह झारखंड में भी कांग्रेस की अंदरूनी कलह का अब सड़क पर आ गई है। आदिवासी बहुल झारखंड में पार्टी की बागडोर जनजातीय नेता से छीनकर एक गैर आदिवासी को सौंपे जाने के विरोध में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने शुक्रवार को रांची में पार्टी कार्यालय के बाहर जमकर प्रदर्शन किया। झारखंड में कांग्रेस एम एल ए ने किया तालिबान का समर्थन, कहा अब खुश है अफगानिस्तानी, बी जे पी का पलटवार। अपने बयान को लेकर अक्सर चर्चा, चर्चा में रहने वाले कांग्रेस विधायक और झारखंड के पूर्व कार्य मंत्री अध्यक्ष इरफान अंसारी ने अब तालिबान की तारीफ करके विवाद को जन्म दे दिया है। इरफान अंसारी ने कहा कि वहां के लोग अब खुश हैं, अमेरिकन वहां जाकर अफगानिस्तान और तालिबान के साथ ज्यादती कर रहे थे, माँ बहन बच्चों तक को तंग कर रहे थे, इसी के खिलाफ यह लड़ाई जो कुछ मिलाया जा रहा था वह गलत है। इरफान के बयान पर पलटवार करते हुए बी जे पी ने कहा कि यह कांग्रेस की तालिबानी सोच को दर्शाता है।
झारखंड में विधानसभा का मानसून सत्र शुरू, मरांडी को विपक्ष का नेता न मानने पर पहले दिन भाजपा का हंगामा। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र से पहले दिन के शुक्रवार को शोक प्रस्ताव पढ़े जाने के दौरान मुख्य विपक्षी भाजपा ने पार्टी विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी को विपक्ष के नेता की मान्यता न दिए जाने का मामला उठाया और जमकर हंगामा किया। भारतीय जनता पार्टी के विधायक एवं पूर्व मंत्री भानु प्रताप शाही ने विधानसभा में कार्यवाही प्रारंभ होते ही यह मामला उठाया। झारखंड में डी जी पी की नियुक्ति पर एस सी की टिप्पणी, यू पी एस सी के ओवरहॉलिंग जरूरी। झारखंड में डी जी पी की नियुक्ति के मामले पर सुप्रीम कोर्ट ने यू पी एस सी पर टिप्पणी की है। कोर्ट ने कहा कि यू पी एस सी की ओवरहॉलिंग जरूरी है क्योंकि इस महत्वपूर्ण संस्था को पता ही नहीं चल रहा है कि राज्य में क्या हो रहा है और कहाँ क्या जरूरी है। झारखंड के अफसर सुने कांग्रेसियों की बातें, अन्यथा ऑफिस आकर समझाएंगे, बोले आर पी सिंह। झारखंड के प्रदेश कांग्रेस प्रभारी आर पी एन सिंह ने राज्य के अधिकारियों को बड़ी नसीहत देते हुए कहा कि वे पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ पूरी तरह से सुने, अगर ऐसा नहीं करते हैं तो पार्टी के कार्यकर्ता उनके ऑफिस में जाकर उन्हें समझाएंगे, अगर जरूरत पड़ेगी तो मैं खुद भी उनके ऑफिस जाकर उन्हें समझाऊंगा। इसके साथ ही उन्हें कांग्रेस की नई टीम की हिदायत दी है कि कांग्रेस के हर कार्यकर्ताओं के साथ संपर्क बनाए, साथ ही राज्य के हर कोने तक पहुंचकर लोगों से संवाद कायम करें एवं कांग्रेस पार्टी का झंडा हर घर तक पहुंचाने का काम करें। राज्य स्तरीय अंडर तेईस झारखंड राज्य एथलेटिक्स ओपन ट्रायल स्थगित। भारतीय एथलेटिक्स संघ की ओर से सत्ताईस से उनतीस अगस्त तक चेन्नई में प्रथम अंडर तेईस राष्ट्रीय सीनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप का आयोजन किया जाना था। छह सितंबर को रांची में होने वाली ट्रायल को रद्द कर दिया गया। एथलेटिक्स फेडरेशन ऑफ इंडिया द्वारा जारी स्टैंडर्ड्स एंट्री मापदंड को पूरा करने वाले राज्य के एथलीट सीधे अपना एंट्री फेडरेशन को कराकर जिला संघ को सूचित करें। पंद्रह से सोलह सितंबर तक तेलंगाना में होने वाले साठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में भाग लेने वाले झारखंड के athlete athletics federation of India द्वारा जारी स्टैंडर्ड्स एंट्री मापदंड को पूरा करने के लिए एथलीट अपने जिला संघ के पदाधिकारियों के माध्यम से झारखंड एथलेटिक्स संघ को अवगत कराएंगे। देश में कोरोना के मामलों में फिर इजाफा, जानिए झारखंड का हाल। देश में कोरोना के मामलों में उतार चढ़ाव लगातार जारी है। इसी बीच कोरोना मामलों में एक बार फिर इजाफा हुआ है। बीते चौबीस घंटों में देश में सैंतालीस हजार से अधिक कोरोना के मामले और पाँच सौ से अधिक मौतें दर्ज हुई है। जहां देश भर में केरल में लगातार चौंकाने वाले आंकड़े सामने आ रहे हैं, वहीं झारखंड में बीते चौबीस घंटों में अट्ठाईस नए मामले मिले हैं और बीस मरीजों ने कोरोना की मौत दी है। अब खबर देश विदेश और देश की विभिन्न योजनाओं से। समय की कसौटी पर खरी उतरी है भारत रूस की दोस्ती। ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम में पीएम मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम के सत्र को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संबोधित करते हुए कहा कि भारत रूस की दोस्ती समय की कसौटी पर खरी उतरी है। उन्होंने फोरम में हिस्सा लेने के लिए दो हज़ार उन्नीस में व्लादिवोस्तोक को रूस की अपनी यात्रा और एक्ट फॉर ईस्ट पॉलिसी के लिए भारत की प्रतिबद्धता की घोषणा का जिक्र किया है।
बिहार की यूनिवर्सिटी में सिलेबस से हटाए गए लोहिया और जे पी के विचार, सरकार ने जताई नाखुशी। छपरा स्थित जयप्रकाश नारायण विश्वविद्यालय में पॉलिटिक्स साइंस के स्नातकोत्तर पाठ्यक्रम से समाजवादी पार्टी विचारक राम मनोहर लोहिया और जयप्रकाश नारायण के विचारों को हटा दिया गया है। बिहार के शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने कहा, मैंने जब यह खबर पढ़ी तो चकित रह गया। बकौल चौधरी, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सिलेबस के विचारों को हटाने पर नाखुशी जताई है। टोक्यो पैरालंपिक्स में भारत को मिला तेरहवां पदक, तीरंदाज हरविंदर सिंह ने जीता कांस्य। भारतीय पैरा तीरंदाज हरविंदर सिंह ने टोक्यो पैरालंपिक्स में शूट ऑफ कोरियाई तीरंदाज किम मिन सू को पाँच छः से हराकर कांस्य पदक जीत गया। पैरालंपिक्स इतिहास में तीरंदाजी में भारत का यह पहला पदक है। इसके साथ ही टोक्यो ओलंपिक्स में भारत का यह तेरहवां पदक है और भारत पदक तालिका सूची में सैंतीसवें स्थान पर पहुंच गया है। लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि हम सांसदों के साथ हेडमास्टर की भी तरह व्यवहार नहीं करना चाहते हैं। लोकसभा अध्यक्ष और ओम बिरला ने कहा कि सांसदों को अपने विचार रखते समय संसद की गरिमा बनाए रखनी चाहिए। उन्होंने आगे कहा, सदनों के पीठासीन अधिकारी सांसदों के साथ हेडमास्टर की तरह व्यवहार नहीं करना चाहते हैं। बकौल बिरला, राजनीतिक दलों को इस पर विचार करना चाहिए, संसद में हंगामे के किस तरह से रोका जा सके। मोदी सरकार रोजगार के लिए हानिकारक है, अगस्त में पंद्रह लाख नौकरियां जाने की खबर अब राहुल। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने अगस्त के महीने में पंद्रह लाख नौकरियां जाने की एक रिपोर्ट कहा था, गया था। मोदी सरकार रोजगार के लिए हानिकारक है, राहुल ने ट्वीट किया। सरकार किसी भी प्रकार के मित्रहीन व्यवसाय या रोजगार को बढ़ावा या सहारा नहीं देती है, बल्कि उनके पास नौकरी है उसे भी छीनने में लगी है। बिना वैक्सीन सर्टिफिकेट नहीं मिलेगी शराब, आधार कार्ड भी जरूरी। तमिलनाडु के नीलगिरी जिले में शराब खरीदने के लिए वैक्सीन के दोनों डोज अनिवार्य कर दी गई है। जो लोग राज्य द्वारा संचालित टेस्मैक आउटलेट से शराब खरीदना चाहते हैं, उन्होंने दोनों वैक्सीन के सर्टिफिकेट दिखाना होगा। नीलगिरी अधिकारियों के मुताबिक यह कदम लोगों को टीकाकरण के लिए प्रेरित करने के लिए उठाया गया था। शराब खरीदने के लिए टीकाकरण प्रमाण पत्र के साथ साथ कार्ड भी जमा करना जरूरी है। केरल में ग्यारहवीं ऑफलाइन परीक्षा पर सुप्रीम कोर्ट की रोक का राज्य में हालात चिंताजनक। केरल में कोरोना के तीस हजार से ऊपर मरीज मिल रहे हैं। इस बीच सुप्रीम कोर्ट ने केरल सरकार के छह सितंबर से ग्यारहवीं कक्षा तक की परीक्षा में ऑफलाइन कराने के आदेश पर रोक लगा दी। परीक्षा कब होगी इस पर अभी निर्णय नहीं हुआ है। अगली सुनवाई तेरह सितंबर को होगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि केरल में कोरोना के मामले में तेजी से बढ़ रहे ऐसी विषम परिस्थितियों में कम उम्र के बच्चों को भी किसी भी तरह से जोखिम नहीं डाला जा सकता है।
स्कूल के शिक्षकों और कर्मचारियों का परिवार के साथ कराया जाए शत प्रतिशत टीकाकरण, सीएम योगी ने दिया आदेश। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कोरोना के बढ़ रहे खतरे को देखते हुए गुरुवार को बड़ा फैसला लिया। इस मसले के मुताबिक स्कूलों को फिर से खोलने के बाद सभी शिक्षकों और स्कूल कर्मचारियों को उनके परिवार के साथ अनिवार्य रूप से कोविड टीकाकरण से गुजरना होगा।
हम रोज़ ऐसे ही न्यूज़ लाते रहेंगे। तो यदि आपने अभी तक Cleannews को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले फटाफट सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि कोई अपडेट मिस ना हो।